हम देखेंगे कि किस प्रकार भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में महात्मा गांधी ने किस तरह की भूमिका निभाई। आज जिन्हें राष्ट्रपिता के नाम से जाना जाता है, आखिर उनकी कौन सी ऐसी कृतियां थीं जिनके कारण आज पूरे विश्व में उनके योगदान की चर्चा होती है। तो चलिए अब हम बारी-बारी से चर्चा करते हैं इसमें और देखते हैं इनके कार्यों को। मैं आपको बताऊं कि इतिहास में होने वाली कोई भी घटना यूं ही नहीं होती है। हर एक घटना के पीछे कुछ न कुछ कारण होते हैं। और ऐसा कहा जाता है ना, इतिहास एक क्रम से चलने वाला अनवरत कार्य है, यानी कि जब तक हम उसके पृष्ठभूमि को नहीं जानेंगे हम वर्तमान को नहीं समझ पाएंगे। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि आखिर महात्मा गांधी और राष्ट्रीय आंदोलन की जो प्रस्तुति अभी हुई उसकी पृष्ठभूमि क्या थी। तो जैसा कि हम जानते हैं, राष्ट्रवाद राष्ट्रवाद एक ऐसी भावना है जो लोगों को देश प्रेम की ओर आकर्षित करती है, यानी कि लोगों में आपसी एकता, सौहार्द और प्रेम की भावना को बढ़ाती है। अगर हम दूसरे शब्दों में कहें तो राष्ट्रवाद क्या है? देश प्रेम की भावना है। परंतु ये जो कॉन्सेप्ट था, अगर देखा जाए तो प्राचीन काल से चली आ रही है। प्राचीन काल में हम जानते हैं कि पहले भारत में जनपद था और जनपद में लोग एक साथ समूह में आते थे। फिर धीरे-धीरे इस तरह से लोगों में आपसी एकता का प्रादुर्भाव हुआ और देखते ही देखते एक जनपद महाजनपद में बदला। इसी क्रम में
एक महाजनपद था लिच्छवी।
जहाँ पर एक गणतांत्रिक स्थिति थी। अगर हम आधुनिक काल की बात करें तो हम देखेंगे कि सबसे पहले जो राष्ट्रवाद की जो बात थी या जो भावना थी उसका विकास, और जब अमेरिका में क्रांति होती है, जिसे अमेरिकी क्रांति कहते हैं, उसमें देखने को मिलती है। और राष्ट्र निर्माण में वहाँ के जो सबसे महत्वपूर्ण राष्ट्र निर्माता अगर हम कहें तो वो कौन थे? जॉर्ज वाशिंगटन। इनकी भूमिका जो है बहुत ही महत्वपूर्ण मानी जाती है। ठीक उसी प्रकार से इटली का जब एकीकरण होता है तो वहाँ पर एक व्यक्ति थे गैरीबाल्डी, उनकी भी भूमिका थी अपने राष्ट्र के निर्माण करने में। और अगर हम एशिया महादेश में आए तो वियतनाम का नाम तो आपने सुना ही होगा बच्चों। वहाँ पर हो ची मिन वो एक ऐसे राजनेता थे जिन्होंने वियतनाम को एक राष्ट्र के रूप में परिणत किया। और ठीक उसी प्रकार से हमारे देश में महात्मा गांधी। तो अभी तक आप लोगों ने देखा कि किस तरह से एक राष्ट्र के निर्माण में किसी की भूमिका कैसी हो सकती है। तो इस क्रम में हम जब जैसे ही भारत के संदर्भ में आते हैं तो महात्मा गांधी की भूमिका इतनी विशाल हो जाती है कि बाकी अन्य जो लोग हैं, मैं ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि बाकी अन्य लोग की भूमिका नहीं थी, परंतु जो इनका कार्य करने की जो शैली थी, जो इनका जो व्यक्तित्व था, वो बाकी अन्य जो लोग थे उनसे काफ़ी भिन्न बना रहा था।
तो हम अब देखेंगे कि किस तरह से महात्मा गांधी का प्रादुर्भाव भारत के राजनीति में होता है। उसके पूर्व में मैंने अभी जिक्र किया था कि आखिर जो भारत में राष्ट्रवाद की जो बात आई या यहाँ यहाँ पे ये सारी चीज़ें हुई, वो किस प्रकार से कार्य कर रही थी। तो मैं आपको बताऊं कि सबसे पहले 1600 ईस्वी में एक कंपनी थी, ईस्ट इंडिया कंपनी। कौन सी कंपनी थी? ईस्ट इंडिया कंपनी। हाँ, ये जो कंपनी थी भारत में व्यापार के लिए आई थी, यानी कि वो चाहते थे यहाँ पर व्यापार करना। क्योंकि मैंने आपको पहले बताया था कि भारत जो है एक संभावनाओं का देश है और यहाँ की जो आर्थिक समृद्धि है इस कारण से इसे सोने की चिड़िया भी कहा जाता है। तो उसी को ध्यान में रखते हुए बहुत सारे जो व्यापारी थे या अन्य देशों के लोग थे वो भारत की ओर आकर्षित हुए। तो हम उसी क्रम में एक ईस्ट इंडिया कंपनी जब यहाँ पर आई तो उसने व्यापार करना आरंभ किया, परंतु सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी तक अंग्रेजों ने यह देखा। मैं आपको एक चीज़ और बताऊं कि यहाँ पर जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी वो इंग्लैंड से आई थी यहाँ पे व्यापार करने, और जो इंग्लैंड के लोग होते हैं उन्हें हम ब्रिटिशर्स या अंग्रेज कहते हैं। तो जो अंग्रेज थे जब यहाँ पे आए और 1600 ईस्वी से सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी के बीच की अवधि में उन्होंने देखा कि वो यहाँ पर व्यापार की संभावनाएं बहुत अधिक हैं, परंतु यहाँ के जो लोग हैं वो छोटे-छोटे अन्य जो समूह है उनमें बटे हुए हैं। कहने का अर्थ यह था कि ये आपसी एकता का इनमें अभाव था और उन्हें एक प्रकार से एक मौका मिला कि इन 100 वर्षों में वो भारत के हर एक क्षेत्र को समझ सके। और उन्होंने ये महसूस किया कि यहाँ पे राजनीतिक आधिपत्य करना या उस पर अधिकार करना ज़्यादा आसान है। इस क्रम में सत्रह सौ सत्तावन में एक बहुत ही महत्वपूर्ण युद्ध हुआ था जिसका नाम है प्लासी का युद्ध। प्लासी का युद्ध, यह जो युद्ध था बंगाल के नवाब थे सिराजुद्दौला, उनके साथ ब्रिटिशर्स की हुई थी और उसमें जो ब्रिटिशर्स थे उनकी जीत होती है। ये जो युद्ध था, इस युद्ध के बाद और उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी के बीच में एक काफ़ी फासला देखने को मिलता है और इसी क्रम में यहाँ से अंग्रेज क्या करते हैं, राजनीतिक आधिपत्य करना आरंभ करते हैं। इस क्रम में हम सब सभी जानते हैं कि एक घटना हुई अठारह सौ सत्तावन में, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, जिसे हम क्रांति या विद्रोह भी कहते हैं। जानते हैं बच्चों, ये जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति थी, इसी समय से भारत में राष्ट्रवाद और देश प्रेम की जो भावना थी वो धीरे-धीरे विकसित होने लगी। और यही जो घटना थी अठारह सौ सत्तावन से लेकर के उन्नीस सौ ईस्वी के बीच की ये जो घटनाक्रम थे वही भारत में राष्ट्रवाद और राष्ट्र के लिए स्वतंत्रता के लिए धीरे-धीरे आगे बढ़ने की हुई। तो इस क्रम में हम देखते हैं कि आखिर अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की जो घटना हुई, हालांकि यह असफल इसे माना जाता है क्योंकि इसके अगर हम पृष्ठभूमि में जाएं तो कई कारण थे, परंतु इसने एक बहुत ही अच्छा कारण दिया था, या एक उन्होंने जो इसके दूरगामी प्रभाव थे कि भारत के लोगों को यह लगने लगा कि जो अंग्रेज हैं, जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी है, उससे हम जीत सकते हैं, यानी कि हम उन्हें यहाँ से भगा सकते हैं। इस क्रम में अठारह सौ सत्तावन से उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी के बीच में भारत में एक राजनीतिक कह सकते हैं कि एक नए जोश, नई ऊर्जा का विकास हुआ और यहाँ की जनता थी वो अलग-अलग छोटे-छोटे समूहों में धीरे-धीरे वो एकत्रित होने लगे। किसके खिलाफ? अंग्रेजों के खिलाफ। जी आपने सही समझा। इस क्रम में अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की घटना के बाद अंग्रेजों को भी यह महसूस होने लगा कि इस तरह की घटना दोबारा नहीं हो, इसलिए वो थोड़े कहीं ना कहीं अलर्ट होने लगे और चौकन्ने थे कि ऐसी कोई घटना ना हो जिससे कि फिर से ये अठारह सौ सत्तावन की पुनरावृत्ति हो। इस क्रम में भारत के जो लोग थे वो भी कुछ जागरूक होने लगे और उसका परिणाम क्या हुआ कि 29 दिसंबर अठारह सौ पचासी ईस्वी को भारत में एक नई एक पार्टी का गठन हुआ और उसका क्या नाम था? कांग्रेस पार्टी, जिसके अध्यक्ष बनाया गया था एक व्यक्ति थे अंग्रेज जिनका नाम था ह्यूम। उनकी, उनके अध्यक्षता में ये बना और जो इसके प्रथम अध्यक्ष थे उनका नाम था डब्ल्यू सी बनर्जी। इस तरह से कांग्रेस पार्टी का जो कॉन्सेप्ट आया, आपके दिमाग में ये बात आ सकती है कि जो ह्यूम थे वो तो एक अंग्रेज थे, तो फिर उन्होंने कांग्रेस पार्टी की स्थापना क्यों की? तो कांग्रेस पार्टी की स्थापना उनके द्वारा इसलिए की गई कि यहाँ के लोगों को एक मंच मिल सके और वो अपनी बातों को रख सके। कुछ ऐसे भी अंग्रेज थे जो चाहते थे कि यहाँ पर राजनीतिक अधिकार तो हो, परंतु जो मूलभूत भारत के जो लोग हैं, यहाँ के लोगों की आवश्यकताएं हैं, जो उनकी असुविधाएं हैं, उसे पूरी की जा सके। तो इस क्रम में डब्ल्यू सी बनर्जी कांग्रेस के पहले अध्यक्ष बनाए गए और उसके बाद की जो घटनाएं हुई अठारह सौ पचासी से उन्नीस सौ पाँच ईस्वी के बीच में, उस जो कांग्रेस की जो नीति थी वो नरम थी या उदारवादी थी। यहाँ पर एक बात और देखने को आपको मिलेगी कि नरम या उदारवादी क्या होता है। तो नरम या उदारवादी कहने का अर्थ यह है कि लोग जो हैं वो ब्रिटिशर्स से यानी कि ब्रिटिश सरकार से अनुनय विनय करके अपने जो उनकी मूलभूत मांग थे वो उनके पास रखते थे और उनसे ये निवेदन करते थे कि हमारी समस्याओं को आप क्या करें, इसका समाधान करें। तो इस नीति को उदारवादी नीति या नरम दल के लोग भी आप इसे कह सकते हैं। आगे हम चलते हैं तो 1905 ईस्वी में एक बहुत बड़ी घटना होती है। जानते हैं क्या? 1905 ईस्वी में एक व्यक्ति थे जिनका नाम था लॉर्ड कर्जन। क्या नाम था? लॉर्ड कर्जन। और इनके द्वारा क्या किया जाता है कि बंगाल का विभाजन कर दिया जाता है। बंगाल विभाजन 1905 ईस्वी में किया गया और इसकी जो सबसे बड़ी आ, इसकी त्रासदी थी कि यहाँ पर हिंदू और मुसलमानों को जनसंख्या के आधार पर बांट दिया गया, जिससे यहाँ की जो एकता चली आ रही थी वर्षों की, जो हिंदू और मुस्लिम अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में साथ साथ लड़ाई कर रहे थे, अब वो क्या हो रहा था कि उन्हें अलग-अलग धर्म के नाम पे बांट दिया गया, जिससे यहाँ के लोगों में भारी क्रोध और एक उग्रता जो थी वो देखने को मिलने लगी। और जो कांग्रेस पार्टी जो उदारवादी और विनय अनुनय विनय की नीति अपना रही थी, अब वहाँ पर ऐसे नेताओं का प्रादुर्भाव हुआ जो चाहते थे कि अंग्रेज के खिलाफ हम खड़े हों और हमें अब अनुनय करने से या विनती करने से स्वतंत्रता नहीं मिल सकती है, हमें अपने स्वशासन के बारे में सोचना होगा। और इसी क्रम में स्वदेशी आंदोलन 1905 ईस्वी में आरंभ हुआ और इसकी जो पृष्ठभूमि थी वो उग्रता पर थी, यानी उग्रता अगर कहें तो विचारों की उग्रता, अपने अधिकारों के लिए लड़ने की उग्रता और अपने देश में स्वराज हासिल करने की उग्रता। तो ये जो परिवर्तन देखने को मिला वो हम लोग इसमें देखते हैं। और ये जो था इसमें 1917 ईस्वी तक ये घटनाक्रम चलता रहता है। तो 1917 ईस्वी की अवधि में मैंने जो बताया कि जो उग्र विचारधारा के जो लोग थे उसमें तीन बहुत ही महत्वपूर्ण जो नाम आता है, एक नाम आता है लाला लाजपत राय का, दूसरा बिपिन चंद्र पाल और तीसरा बाल गंगाधर तिलक। ये जो तीनों जो स्वतंत्रता सेनानी थे, ये जो कांग्रेस के जो लीडर थे, इन्होंने एक नई तरह की ऊर्जा लोगों में भरी और जो यहाँ के युवा थे उन्हें अब लगता था कि देश की आज़ादी के लिए हमें अपने बलिदान तक देने होंगे और इसके एक अलग तरह की जो स्थिति उत्पन्न हो रही थी वो वाकई में देश की स्वतंत्रता के लिए एक नए आयाम को खोल रही थी। आगे हम इसी क्रम में 1917 ईस्वी में महात्मा गांधी का प्रादुर्भाव होता है। जी हाँ, जिन्हें हम राष्ट्रपिता कहते हैं, उनकी जो यहाँ पर एंट्री होती है, उनका प्रादुर्भाव जो होता है वो यहीं से आरंभ होता है। तो हम देखने का प्रयास करेंगे कि महात्मा गांधी का भारतीय राजनीति में किस तरह से प्रभाव होता है। तो बच्चों, हम सबसे पहले महात्मा गांधी के व्यक्तिगत जीवन के बारे में जानने की कोशिश करते हैं। तो आप लोग को तो पता ही है, फिर भी इनका जन्म कहाँ हुआ था? इनका जन्म पोरबंदर में हुआ था और इनका जन्म 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी को हुआ था। मैं एक चीज़ और बताऊं कि इनके पिता का नाम करमचंद गांधी था और इनकी जो शिक्षा थी वो वकालत की थी, जिन्होंने अपनी पढ़ाई लंदन से की थी।
और इसी क्रम में जब वो लंदन में अपनी पढ़ाई पूरी कर लेते हैं, तब वो उन्हें दक्षिण अफ्रीका में बुलाया जाता है। जानते हैं क्यों? दक्षिण अफ्रीका में श्वेत और अश्वेत जो दो नस्ल थे, उनके बीच में काफ़ी राजनीतिक मतभेद थे। ऐसा प्रतीत हो रहा था कि उन उन लोग के बीच में काफ़ी भेदभाव है। तो इसी क्रम में एक भारतीय व्यक्ति के द्वारा उन्हें आमंत्रित किया जाता है कि आप यहाँ पर आ करके अश्वेत और श्वेतों के बीच में जो असमानता है उसे दूर करने के लिए आप आए, और वो एक केस के सिलसिले में दक्षिण अफ्रीका जाते हैं। और यहीं पर उनके द्वारा श्वेत और अश्वेतों के बीच में लड़ाई जो होती है उसे कानूनी प्रक्रिया के अंदर उन्हें जीत भी मिलती है। और सबसे महत्वपूर्ण बात थी कि पहली बार उन्होंने सत्याग्रह जो था वो यहीं से आरंभ किया था, जिस सत्याग्रह के दम पर वो आने वाले समय में हम देखेंगे कि कैसे देश को स्वतंत्र कराने की सफल कोशिश करते हैं, उसी का उसकी जो परिणति थी, जो उसका उद्भव था, वो दक्षिण अफ्रीका में हुआ था। मैं एक चीज़ और बताऊं कि इसी क्रम में दक्षिण अफ्रीका में रहने के बाद जब उन्हें वहाँ सफलता मिलती है, तब वो भारत की ओर प्रस्थान करते हैं। भारत में जब अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में जब वो दक्षिण अफ्रीका जाते हैं और वहाँ से 1915 ईस्वी में जब भारत आते हैं, तो ये जो अवधि है ये काफ़ी लंबी अवधि है, यानी कि 20 वर्ष। 20 वर्ष में जब वो आकर के देखते हैं तो भारत की जो राजनीतिक स्थिति थी उसमें कोई परिवर्तन नहीं होता है। हाँ, थोड़ा बहुत परिवर्तन यहाँ की जो जनता थी उनमें था कि वो किस प्रकार से अपने देश की स्वतंत्रता के लिए वो धीरे-धीरे एकजुट हो रहे थे। और यहीं से उन्हें उन्होंने ये प्रण लिया कि हम मैं इस देश के लिए प्रयास करूंगा और देश की स्वतंत्रता कैसे होगी उसके लिए उन्होंने अपनी कोशिश आरंभ कर दी। इस क्रम में भारतीय राजनीति में उनका प्रवेश अगर देखा जाए तो 1916 ईस्वी में होता है। इसके पूर्व में फरवरी 1916 ईस्वी में एक विश्वविद्यालय था जिसका नाम था बनारस हिंदू विश्वविद्यालय, जिसे हम बीएचयू के नाम से जानते हैं, और यह उत्तर प्रदेश के वाराणसी में था। मैं आपको बताऊं कि यहाँ पर इसके जो अध्यक्ष थे या जो ये बनाया गया था विश्वविद्यालय भारतीयों के द्वारा, उस उनका नाम था मदन मोहन मालवीय, और उनके द्वारा इन्हें भी आमंत्रित किया जाता है। उस समय महात्मा गांधी की छवि एक राष्ट्रीय नेता के रूप में नहीं थी, बस लोग ये जानते थे कि महात्मा गांधी या मोहनदास करमचंद गांधी एक ऐसे व्यक्ति हैं जो दक्षिण अफ्रीका में भारतीयों के लिए उन्होंने लड़ाई लड़ी और उसमें सफलता भी मिली। तो खैर उन्हें बुलाया जाता है और वहाँ पर बुलाने के बाद इन्हें बोलने का मौका दिया जाता है। तो यहाँ।